Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपना चैनल Capt.Satabdi Chatterjee में आप सबको और एक बार स्वागत करती हूँ। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन तुरंत अब तक पहुंचे। और पास में जो बेल आइकन है उसमें ऑल टाइप जरूर प्रेस करिएगा, तो ही ये फैसिलिटी घर बैठे आपको मिलेगा एंड ये फैसिलिटी टोटली फ्री है। अभी आज जो मैं वीडियो लेके आपके सामने आई हुई हूँ, इसका सब्जेक्ट ये है कि ये जो सेकेंड फेज ऑफ कोविड-19 था उसके बाद जो एविएशन का कुछ पोर्शंस जो बंद कर दिया था उसको खुला हुआ है, उसके बाद से क्या प्रोग्रेस है रिक्रूटमेंट का। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आपको पता है सेलेबी बोल के एक कंपनी है, जिस कंपनी में एक बड़ा वैकेंसी था twenty fourth of last month, but उसमें हुआ क्या था कि जब ट्वेंटी फिफ्थ को इन लोगों का जब इंटरव्यू होने वाला था तो वहाँ पे इतना भीड़ हो चुका था, तो वहाँ पे प्रशासन की तरफ से आके उस इंटरव्यू को बंद कर दिया था, क्योंकि आपको जानते ही है कि आजकल कुछ करने, कुछ भी आप करेंगे तो उसमें पेंडेमिक रूल आपको फॉलो करके करना पड़ेगा। Rest of the thing is the twenty seventh of last month से एयर इंडिया सेट्स का रिक्रूटमेंट शुरू हुआ है। हाँ, यहाँ पे आप अगर पूछेंगे कि हम कैसे इस पे अप्लाई करेंगे, अप्लाई आप तो कर ही सकते हैं कभी भी इनके वेबसाइट में, बट ये उन्हीं लोगों को बुलाया जा रहा है जो बहुत पहले से एप्लीकेशन दे के रखे हुए थे। इसमें से हमारे भी कई कई स्टूडेंट्स हैं जिनका एप्लीकेशन ऑलरेडी बहुत पहले ही गया था एंड पैंडेमिक की वजह से, जैसे फेब्रवरी में आप जानते हैं कि कुछ स्टूडेंट्स का रिक्रूटमेंट हुआ था, उसके बाद दोबारा सत्रह दिन के बाद बंद हो गया था, फिर अभी जो खुला है उसमें प्रोसेसिंग चल रहा है। एक चीज मैं आपको बता दूं, डेफिनेटली बहुत कुछ चेंज हुआ है इस, इस ड्यूरिंग दिस पीरियड, क्योंकि AIRLINES रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है अभी जो चल रहा है वो थोड़ा सा स्लो ही चल रहा है। पहले जैसा सात या दस दिन में काम हो जाता था, अब नहीं हो रहा है, क्योंकि इसका कई रीजन है। कोई कोई AIRLINES का मैनेजमेंट चेंज हो गया है, उसके साथ साथ कभी एक पेंडेमिक रूल फॉलो करके भी इनको स्टूडेंट्स को बुलाना या फिर इंटरव्यू अरेंज करना हो रहा है, तो इसके लिए टाइम लग रहा है। अगर आप दिन में सौ बुलाते तो डेफिनेटली आपका काम ज़्यादा होता, अच्छा मतलब ज़्यादा फर्स्ट होता, बट अगर आप दिन में अगर तीस बुलाएंगे या पच्चीस बुलाएंगे तो डेफिनेटली आपका काम स्लो होगा। उसके साथ साथ आपको पता है कि जैसे हरियाणा स्टेट है and most of the airlines का जो कॉर्पोरेट ऑफिस हरियाणा में है, यहाँ पे ट्वेंटी SEPTEMBER तक ऑलरेडी लॉकडाउन अभी भी चल रहा है, तो इसीलिए इनका कॉर्पोरेट ऑफिस में भी फुल स्टाफ्स आना अभी भी परमिटेड नहीं है। इसके लिए भी कई चीज़ें हैं, कई डिसीशंस है, कई सीट्स रिक्रूटमेंट का जो कुछ काम है ये अभी दूसरे AIRLINES में नहीं चल रहा है। तो ऑप्शन बहुत ही लिमिटेड है एंड उसके साथ साथ काम थोड़ा सा स्लो है, सो डेफिनेटली जिनके पास कॉल आ रहा है वो थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। अभी मैं बता दूं कि किस किस पोस्ट के लिए अभी चल रहा है। एक तो चल रहा है फूड एंड बेवरेज का जो सी एस ए रिटेल वाला, बट ऑल रिटेल अभी खुला नहीं है, अभी फूड एंड बेवरेज ओनली खुला हुआ है। सेकेंड सी एस ए जो टिकटिंग रिजर्वेशन उसका अभी शुरू नहीं हुआ, बस शुरू होने वाला है, बट जो चल रहा है actually that is R S A और लोडर और पोर्टर, जो भी आप बोले।
R S A ramp service assistant, इसको कई एयरलाइंस लोडर भी बोलते हैं, कई एयरलाइंस पोर्टर भी बोलते हैं। तो इनका जो वैकेंसीज है ये एयर इंडिया सैट्स ने कुछ कुछ करके काम शुरू किया है, जैसे आ, किसी को बुला के इंटरव्यू करवाना एंड उसके साथ साथ पेपर साइन करना, आ, उन लोगों का जो मतलब रिक्वायर्ड है ज्वाइनिंग के लिए, ये सारा चीज़ अभी इन्होंने शुरू किया है। इस चीज़ के लिए मैं आपको बता दूं कि आ, जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आज के डेट पे, जो जो मुझे बोलना आपके लिए, मतलब आपको बताना सबसे ज़रूरी है कि आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है कि जो इंटरव्यू होता, इंटरव्यू बोलिए या चाहे ज्वाइनिंग प्रोसेस बोलिए, वो आपको एयरलाइंस ही करेंगे, तो इसीलिए उनके डेट के ऊपर आपको डिपेंडेंट होके रहना पड़ेगा। क्योंकि क्या होता है कि इसमें डेफिनेटली आपको गुस्सा आ सकता है क्योंकि इतना लेट क्यों हो रहा है, एक तो इतने दिन से सब कुछ बंद था, ऊपर से प्रोसेस भी इतना स्लो हो रहा है। बट हम लोगों को चाहे कुछ भी खराब लगे, इसके लिए हम लोग भी कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि जो भी एयरलाइंस काम कर रहा है वो अपना मैनेजमेंट एंड प्रशासन, इस दोनों बात को ध्यान में रखकर ही उनको करना पड़ रहा है। वो भी अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकता। कोई एच आर बोलिए या फिर कोई भी स्टाफ, कोई भी कोई भी उच्चाधिक मतलब ऊंचे पोस्ट में जो बैठे हुए हैं, वैसे अगर ऑफिसर भी है वो भी आफ्टर ऑल उसी कंपनी का एम्प्लॉय है, तो उनको एम्प्लॉय जो कंपनी का रूल है उसको डेफिनेटली मान के चलना पड़ेगा। जहां तक आप लोगों का तैयारी का बात है, बहुत वीडियोस मैं इसके ऊपर बना चुकी हूँ। जिस दिन आप जाएंगे एयरलाइंस के ऑफिस में, आप प्रॉपर ग्रूम्ड होके जाइएगा, शेविंग मतलब उसी दिन सुबह ही करके रखिएगा, कपड़ा सही ढंग से पहनना चाहिए, आयरन होना चाहिए, शू कैसे पहनेंगे, ये सारी चीज आपको बताया गया है। एक बात याद रखिएगा, जो चीज जो गलती आप बार बार करते हैं कि आपका जो सीवी है उसको जेरोक्स करते हैं, सीवी को कभी जेरोक्स मत करिएगा, ऑल ओरिजिनल प्रिंट आउट आपको लेके रखना पड़ेगा। आपका जितना भी डॉक्यूमेंट्स है इंक्लूडिंग पासपोर्ट, उनका पांच पांच कॉपी करके जेरोक्स आपके पास रखना पड़ेगा। एंड उसके साथ साथ जो पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ है विद व्हाइट बैकग्राउंड, उसका कम से कम बीस कॉपी आपके पास रखना पड़ेगा। ये सारी चीज को लेकर आप रेडी रहिएगा। एंड अगर आपने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है यहाँ पर, तो आपके पास कॉल आ सकता है। डेफिनेटली वो एक शॉर्टलिस्ट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका जो एप्लीकेशन है अगर वो सिलेक्ट करते हैं तो ही आपको बुलाएंगे, आपको कॉल करेंगे वहां से, एंड आपको बुलाया जाएगा कि आप यहाँ आइए। एंड अभी कुछ और भी रूल्स चेंज हुआ है क्योंकि कई एयरलाइंस कुछ लिंक भेज रहे हैं, उसी लिंक से उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट मीटिंग भी कर रहा है। क्योंकि पहले क्या होता था कि ऑल थिंग फिजिकली होता था, बट अभी क्या है कि कुछ चीज ऑनलाइन हो रहा है, कुछ चीज फिजिकली जाके करना पड़ रहा है। तो इसीलिए रूल्स बदल गया, हम लोगों को कोप अप करना पड़ेगा उस चीज के साथ। एंड uh, आशा रखती हूँ कि आपका करियर, अगर आप जो करियर शुरू करने वाले हैं, बहुत जल्द अच्छा खुशखबरी आपको uh, आपके पास आएगा। एंड जो चीज़ मैं बार बार बोल रही हूँ, अभी जो खोलने के बाद जो मैं जो नोटिस कर रही हूँ हमारे स्टूडेंट्स को लेके या फिर टोटल प्रोसेस में, you have to have a patience, थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि जो प्रोसेस है ये थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। जैसे पहले जैसा रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो उस टाइप का भी नहीं हो रहा है। इसमें सबसे जो चीज़ है उसमें मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि कुछ चीज़ इनका ऑनलाइन हो रहा है, कुछ चीज़ इनका ऑफलाइन हो रहा है, and at the same time उनका प्रोसेसिंग का जो टाइम है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। तो चलिए, जैसे भी हो हम लोगों के करियर शुरू करना है, पेशेंस तो जीवन में हर स्टेप में रखना पड़ेगा। एंड आशा रखती हूँ कि आपका ये करियर आपके लिए बहुत अच्छा एक ब्राइट फ्यूचर लेके आएगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा। एंड uh, मैं फिर आऊँगी एक नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।